नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है Kosi Study यूट्यूब चैनल पर आने के लिए। दोस्तों, Bihar DElEd face to face exam 2020 को लेकर के बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जो भी फर्स्ट ईयर या फिर सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर या फिर सेकेंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि अगर आप मिस कर देते हैं इस वीडियो को या फिर इस जानकारी से अगर वंचित रह जाते हैं तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो एग्ज़ाम से वंचित हो जाएंगे, जिनका एडमिट कार्ड रिलीज नहीं किया जाएगा, जो वार्षिक परीक्षा होने वाली है। तो वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर देखिएगा। नए साथी नए मेहमान हैं तो वीडियो को लाइक करने के बाद शेयर जरूर कर दीजिएगा और इस तरह से अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, सबसे पहले इसके लिए आपको कोई भी अपना गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेना है और वहां पर आपको सर्च करना है Kosi study dot com. जैसे ही आप सर्च करेंगे तो बिहार D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम के संबंध में यहाँ पर आपको अपडेट मिल जाएगा और नीचे आएगा तो यहाँ पर भी आपको न्यू अपडेट मिल जाएगा जो 22 अक्टूबर को एंट्रेंस एग्जाम होने जा रही है। अब फेस टू फेस एग्जाम के लिए आप नीचे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे कि बिहार D.El.Ed यानी कि BSEB DElEd dummy admit card session 19 से 21 और 18 से 20 के लिए एक अपडेट मिलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह से कुछ पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप नीचे आइएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो 18 से 20 सेशन के हैं इनके द्वितीय वर्ष का और जो 19 से 21 सेशन के हैं उनके प्रथम वर्ष का ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरा जाना है। इनमें से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी तक परीक्षा फॉर्म नहीं भरे हैं या भर दिए हैं तो उनका परीक्षा शुल्क जो है उसके महाविद्यालय द्वारा बिहार बोर्ड को जमा नहीं किया गया है। इसके संबंध में बार-बार बिहार बोर्ड अपडेट कर रहा है। अगर ऐसे स्टूडेंट इस तरह से फंस जाते हैं तो उसका फाइनल एडमिट कार्ड रिलीज नहीं किया जाएगा। तो जितने भी ऐसे अभ्यर्थी हैं जो अभी तक परीक्षा फॉर्म नहीं भरे हैं या भरे हैं और अभी तक डमी एडमिट कार्ड को डाउनलोड नहीं किए हैं, तब आपको पता चलेगा। अगर डमी एडमिट कार्ड आपका मिल रहा है इसका मतलब है आपका परीक्षा फॉर्म भरा जा चुका है। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो उसके लिए जो है 14 सितंबर से लेकर 17 सितंबर तक फॉर्म भरा जाना है और विलंब शुल्क के साथ जो रुपया पे कीजिएगा वो शुल्क जो है 18 सितंबर तक आप अंतिम रूप से जमा करेंगे। इसके लिए जो है इस वेबसाइट पर आप सभी को डमी एडमिट कार्ड मिल जाएगा। जो भी ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरा जा चुका है उसका डमी एडमिट कार्ड अभी भी अपलोड है। तो 19 से लेकर के 21 सितंबर तक इस वेबसाइट पर नया जो फॉर्म भरा जाएगा उसका भी एडमिट कार्ड यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो निश्चित रूप से अगर अभी तक परीक्षा फॉर्म नहीं भरे हैं तो भर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे महाविद्यालय हैं, बहुत सारे स्टूडेंट भर दिए हैं लेकिन महाविद्यालय द्वारा आवेदन शुल्क जमा नहीं किया गया है, परीक्षा शुल्क जमा नहीं किया गया है, तो उनको जो है बार-बार यहाँ पर अपडेट किया जा रहा है।
और उसके संबंध में यहाँ पर आप देख सकते हैं आज जो है न्यू नोटिफिकेशन भी आया है और ये आज का न्यू नोटिफिकेशन है, आप इसको अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पर और नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको इम्पोर्टेंट डेट्स मिल जाएंगे, जो जून से ही ये परीक्षा फॉर्म भरा जा रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि एप्लीकेशन का जो फ़ी है फर्स्ट सेमेस्टर के लिए तेरह सौ रुपया आपको पेमेंट करना है और साथ ही साथ एग्जाम फॉर्म जो सेकेंड सेमेस्टर का भरेंगे उनको चौदह सौ पच्चीस रुपया भरना है और लेट फाइन जो है एक सौ पचहत्तर रुपया उनको देना पड़ेगा। और एडमिट कार्ड आप सभी को जो डाउनलोड करना है यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो डमी एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। और बिहार D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम के लिए जो अपडेट है वो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसका अपडेट आप लोगों को मिलेगा कि बिहार D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम कब होने जा रही है। तो बाईस सितंबर को होने जा रही है। और यहाँ पर जो आज का जो अपडेट है वो हम आप सभी को पहले वाले वीडियो में बता ही दिए हैं कि बाईस अक्टूबर को आप सभी का एग्ज़ाम होने जा रही है दो पाली में। तो इस तरह से हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। नए साथी नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ Telegram Group को ज्वाइन नहीं किए हैं अभी तक तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, Telegram Group को ज्वाइन कीजिए, kosi study dot com visit करते रहिए। धन्यवाद।